नमस्कार, सोशल संवाद में मैं सिद्धार्थ आप सभी का स्वागत करता हूं। कोरोना काल के बाद पहला बजट है और बजट पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए डॉक्टर रीता बहुगुणा जी हैं, प्रयागराज से सांसद हैं। तो आइए बातचीत करते हैं हम बजट पर। सबसे पहले मैम, सोशल संवाद आपको स्वागत, आपका स्वागत करता है। मैम, इस बार का जो आम बजट है कितना ग्रामीण भारत और किसानों के लिए उपयोगी है?
देखिए, देश के लिए बहुत अच्छा बजट है। कोरोना काल के संकट के बाद इससे बेहतरीन बजट आ नहीं सकता था। विपक्ष के लिए निराशाजनक हो सकता है क्योंकि उनके पास अब कोई हथियार नहीं बचा, लेकिन मैं समझती हूँ कि प्रधानमंत्री जी के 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 माध्यम से उनके उनके संरक्षण में जो बजट निर्मला सीतारमन जी ने प्रस्तुत किया है, ये बहुत ही वास्तविक बजट है। ये भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने वाला बजट है और ये पूरे देश के हर वर्ग के लिए एक बहुत ही अच्छा बजट माना जाएगा।
मैम, जिस तरह से हम कल देखें, पूर्व पूर्व अर्थशास्त्री अपने पूर्व अर्थशास्त्री पूर्व मंत्री पी चिदम्बरम जी का एक बयान आया था। पी चिदम्बरम जी ने कहा कि ये बजट टोटली कॉर्पोरेट हाउसेस को देखते हुए नज़र में रखा गया, उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया? पी चिदम्बरम जी की
नहीं, उनका क्या, उनका ये, ये किस बात पे आया? वो इसलिए आया क्योंकि सार्वजनिक प्रतिष्ठानों को विनिवेश करने की बात हुई थी। ये कब शुरू हुआ था विनिवेश? ये तो उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से ही, जब हमारी अर्थव्यवस्था खुली नरसिम्हा राव जी के ज़माने में, उसके बाद से ही हमारे सार्वजनिक प्रतिष्ठान जो खराब थे उनको बंद करने की प्रक्रिया शुरू हुई। और ये तो यूपीए की सरकार की भी नीति थी विनिवेश, अगर आपको याद होगा। तो विनिवेश कोई नई कल्पना नहीं है। लेकिन मैं फिर आपसे कहती हूँ कि मान लीजिए अगर कोई सार्वजनिक कंपनी दम तोड़ रही है तो अगर उसका विनिवेश होता है तो वो बच जाती है, उत्पादन भी होता रहता है, लोगों का रोजगार भी बचता है। लेकिन जो हमारे उपकरण मजबूत हैं उनको और सुदृढ़ करने की ओर प्रयास हो रहा है, उसके लिए भी प्रावधान किए गए हैं। आप देखिए कैसे एच ई एल को मजबूत करने के लिए अब इंडिजिनस जो हमारे जो हमारे जो इसके सेना के जो इक्विपमेंट है उनको सैन्य जो हथियार हैं उनको बनाने का काम भारत में शुरू हो रहा है, हो गया है। और एच ई एल को अभी तेजस बनाने के लिए इकतालीस हज़ार करोड़ का एक प्रोजेक्ट दिया गया है। तो ऐसा नहीं है, बहुत अच्छा है। हमारे स्टील की इंडस्ट्रीज़ हैं और हैं जो हमारी जो कोर इंडस्ट्रीज़ हैं उनको रखते हुए थोड़ा उसमें से विनिवेश अगर कुछ कर दिया जाए तो कोई नुकसान नहीं है, पर ये कोई सामान्य वो एक नीति नहीं है। तो जो बोल रहे हैं उनके पास और कुछ बोलने को है नहीं।
मैम, हर बार नौकरी पेशा वाले लोगों के लिए कुछ ना कुछ हर साल सरकार छूट देती थी, इस बार बजट में टैक्स स्लैब में कोई छूट नहीं मिला नौकरी पेशा वाले लोगों के लिए, आप क्या
नहीं, बढ़ाया नहीं गया, एक पैसा कर बढ़ाया नहीं गया। ऐसे समय पर जब राज्य को इतना बड़ा घाटा, राजस्व घाटा चल रहा है, तो पैंडमिक को देखते ही देखने की देखते हुए बढ़ाया नहीं गया। ये तो अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि। लेकिन <clears throat> पिचहत्तर साल की आयु के ऊपर के लोग जो पेंशन पर आधारित हैं, उनको कितनी बड़ी राहत दी गई है, उनको उनको जो है वो अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने से मुक्त कर दिया गया है। तो जहाँ संभव है वो किया गया। फिर उसके बाद आप यूँ देखिए कि हर क्षेत्र में जैसे जिन चीज़ों, जिन वस्तुओं के दाम कम करने के किए गए हैं, वो वस्तु वही हैं जो कि आम आदमी के इस्तेमाल की हैं। जो लग्जरी आइटम्स हैं उन्हीं पे थोड़ा बहुत कर बढ़ाया गया है। तो कर ना बढ़ाना भी बहुत बड़ी उपलब्धि है, मैं मानती हूँ इस सरकार।
मैम, किसान सम्मान निधि फंड को सरकार ने इस बार कम कर दिया है, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
बिल्कुल कम नहीं हुआ है। देखिए, किसान सम्मान किसान सम्मान जो योजना है उसके अंतर्गत सत्तर हज़ार करोड़ रुपए जाते ही जाता है और जाएगा फिर जाएगा। जो जो खरीद हो रही है वो जाएगी जाएगी, जो सब्सिडी है वो तो होगी होगी। इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत सारा जो बजट आप यूँ मत देखिए, बहुत सारा कृषि प्रधान क्षेत्रों के लिए जो बजटरी प्रावधान है वो आत्मनिर्भर भारत के श्रेणी में चला गया है। तो चाहे वो आवाज़ देने की बात हो, चाहे वो उपकरणों में छूट देने की बात हो, चाहे वो आपको मालूम है कि जो हम लोग जो ये कृषि उत्पादन समितियाँ बनाने की बात हो रही है, ई प्लेटफॉर्म्स बनाने की बात हो रही है, तो अलग-अलग विभागों में ये पैसा बटा है जो कृषि को या कृषकों को जाएगा। चाहे वो देखिए आप सिंचाई की बात हो या सिंचाई के उपकरणों को सोलर एनर्जी की बात हो, सोलर पंप्स की बात हो, तो वो चला गया जल संसाधन मंत्री में, मंत्रालय में। तो ऐसा नहीं है, कृषि अपने आप में जो बेसिक बजट है वो है, लेकिन कृष कृषकों से संबंधित जो कंपोनेंट्स है वो हर मंत्रालय में है।
लगातार राहुल गांधी का हमला रहता है कि किस जिस तरह से गाजीपुर बॉर्डर पर किसान बैठे हुए हैं, उनका आरोप भी है और राकेश टिकैत भी कह रहे हैं कि कि सरकार हमारी बात नहीं सुन रही, उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, किसान नेताओं ने तो स्वीकार किया कि गलत लोग उनके आंदोलन में प्रवेश कर गए थे। उन्होंने ये भी स्वीकार किया कि जो हुआ आ, लाल किला पे वो गलत हुआ और उन लोगों को सज़ा मिलनी चाहिए। तो ये बात तो गलत नहीं, अगर सरकार ये मानती है कि इस आंदोलन में कुछ गलत लोग आ गए तो स्वयं उन्होंने स्वीकार किया। अब हमको 500 से ज़्यादा पुलिसकर्मी घायल हुए हैं, बहुत तो अभी भी जंग लड़ रहे हैं जीवन और मौत की। तो इसलिए ऐसे समय पर अगर शांतिपूर्ण आंदोलन था, आखिर दो महीने तक नहीं छुआ गया, तो मेरा ये कहना है कि अभी भी सरकार बहुत संयम बरत रही है, उनको शांतिपूर्ण ढंग से अपने आंदोलन को चलाने दे रही है, लेकिन उनकी जो ये एक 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 ही एक मांग कि पहले रद्द करो फिर चर्चा करेंगे, तो देखिए सरकार का कहाँ गलती है।
बिल रद्द करने
अब जो बिल पास हो चुका, अगर वो रद्द कर दिया जाएगा तो इसका मतलब पूरा बिल ही गलत था, पूरा बिल तो गलत है नहीं। किसानों की आय को दुगना करने और इसमें सब वो काम किए गए हैं जो बाकी भी पार्टियों ने अपने अपने चुनावी घोषणा पत्र में शामिल किए थे, चाहे वो चाहे वो एपीएमसी का मामला हो, चाहे वो मंडियों का मामला हो, चाहे वो बिचौलियों का मामला हो, चाहे वो खुले बाजार की नीति हो, तो अब आप ये कहो कि वन वन नेशन, पूरे पूरे देश को खोल देना व्यापार के लिए गलत है, तो ये तो गलत, क्यों वापस लेंगे ऐसे कानून को? तो खंडवार बात करिए, जहाँ आवश्यक होगा आपकी बातें तर्कपूर्ण होंगी, वहाँ सरकार वार्ता करने को तैयार है।
हम्म। हम्म।
तो वार्ता ही मार्ग है, जिद मार्ग नहीं है।
हम्म। राहुल गांधी जी ने किसानों को आश्वासन दिया कि आप लोग एक इंच भी पीछे मत हटिए, कि सरकार इस बिल को रद्द करेगी। आप क्या कहना
ये भड़काने वाला भाषण है, बात है। कोरोना के काल में जब इतनी संकट देश में हो, किसी प्रकार के आंदोलन को उग्र कराने या उसको अनायास चलाने के लिए और एक लोकतंत्र में वार्ता के माध्यम को, संवाद के माध्यम को रोक देना, ये पूरी तरह अनु, अनुचित नहीं है।
हम्म।
और मैं समझती ये ठोस और बिल्कुल राजनीति हो रही है, इसको हम कहेंगे कि ये स्वच्छ नहीं, अस्वच्छ राजनीति है।
बहुत बहुत शुक्रिया मैम। दिल्ली से सोशल संवाद की रिपोर्ट।